Good morning friends, welcome back to my channel. दोस्तों मैं SHAHEEN HASAN ONPASSIVE की प्राउड फाउंडर आप सभी का अपने इस नए वीडियो में स्वागत करती हूँ। लेकिन दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सुबह हमने एक वीडियो दिया था आपको जिसमें कि हमने बहुत सारे अपडेट दिए थे जो कि दिए थे हमें मिस्टर ऐश के थ्रू रेड सर ने। और दोस्तों अभी के इस वीडियो में जो यह अपडेट आए हैं तो वो दिए हैं हमें मिस्टर जो कि हमारे सोर्स बिहाइंड द फोर्स हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रही हूँ मिस्टर गुरस्मिंदर सर की। और गुरस्मिंदर सर इतने ज़बरदस्त अपडेट और शॉर्ट एंड क्विक अपडेट्स लेकर के आए थे, उनके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों हम बात करते हैं कि ONPASSIVE duniya की सबसे पहली कंपनी है जो कि आपके लिए काम कर रही है, क्योंकि कोई भी कंपनी आज तक किसी भी एम्प्लॉय के लिए काम नहीं करती, लेकिन यहाँ पर दोस्तों हम लोग एम्प्लॉय नहीं हैं, हम लोग हैं यहाँ कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर्स। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को सबसे बड़ा अपडेट जो है वो ये है कि आज है तेरह दिसंबर, यानी कि तेरह दिसंबर है ट्यूसडे, और ट्यूसडे को आपको पता है मोस्ट प्रॉब्ली हमारा होता है ऐश सर का कॉर्पोरेट वेबिनार। तो आज हमारा रहने रहने वाला है दोस्तों रात को साढ़े दस बजे ऐश सर के साथ हमारा कॉर्पोरेट वेबिनार रहेगा, जिसमें कि मिलेंगे आपको बहुत ही सारे अपडेट्स। तो बी ऑन टाइम, आप लोग टाइम से अपनी आ, मतलब ये कहूँगी मैं सीट बुक कर लीजिएगा। सो, इस वेबिनार का यानी कि कॉर्पोरेट वेबिनार का जो लिंक है दोस्तों वो आपको मिलेगा बैक ऑफिस में ओ फाउंडर्स के, तो वहाँ पर आप विजिट करिएगा, वो आपको वेबिनार से पहले पहले मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों उन अपडेट्स की जो कि दिए हमें गुरस्मिंदर सर ने। तो सबसे पहले तो उन्होंने बताया कि ये बहुत ही क्विक अपडेट्स हैं जो कि रिगार्डिंग फॉर रजिस्ट्रेशन है। बहुत सारे लोगों को जो रजिस्ट्रेशन में इश्यूज आ उन सभी से एक बात कहना चाहेंगे कि जो हमारा सिस्टम है ONPASSIVE इकोसिस्टम वो बिल्कुल ही परफेक्टली वर्क कर रहा है दोस्तों, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रही। लेकिन हाँ, कुछ लोगों को अगर प्रॉब्लम आ रही है, कहीं पर एरर आ रहा है, तो वो बिल्कुल भी पैनिक ना हो, परेशान ना हो और ईजीली बहुत ही आराम से इसको करें। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं, मैंने आपको सुबह की वीडियो में बताया कि अभी हमारे करीब करीब सेवेंटी परसेंट जो लोग हैं वो माइग्रेट कर चुके हैं ONPASSIVE इकोसिस्टम में। लेकिन दोस्तों फिर भी कुछ लोगों को अगर अभी प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो उनके लिए गुरस्मिंदर सर ने बताया हमें कि हमें जो है रजिस्ट्रेशन करना है OnPassive dot com की साइट पर जा कर के, क्योंकि जो लोग OnPassive dot com से जा कर के रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो वहाँ से बिल्कुल परफेक्टली हो रहा है। क्योंकि कल परसों मैंने भी कई रजिस्ट्रेशंस किए थे तो मैंने OnPassive dot com में जा कर के ही किए थे। सो फ्रेंड, बहुत ही ईजी तरीका है, तो प्लीज़ आप ध्यान से सुनिए जो हमें गुरस्मिंदर सर ने बताया। फर्स्ट हमें खोलना है OnPassive dot com को ओपन करना है, then वहाँ पर हमें लॉगिन करना है, वहाँ लिखा है एज अ फाउंडर, तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है। Then उसके बाद आपको ओ फाउंडर वाली जो आपकी आईडी और पासवर्ड है वो आपको वहाँ पर डालना है। Then फिर आप लॉगिन करेंगे और अपना आपको वहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके लिए ओपन हो जाएगा। वो कौन से कलर का होगा दोस्तों, अभी तक आपने देखा वो ब्लू कलर का फॉर्म है जिसमें कि आपका नाम लिखा हुआ होगा पहले से ही वहाँ पर, और उसके बाद आपको क्रिएट करनी होगी अपनी ओमेल आईडी, यानी कि आप चाहें तो पहले वाली भी डाल सकते हैं, चाहें तो नई भी डाल सकते हैं। आप कुछ भी अपना ए बी सी जो भी what ever you want तो आप वहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद आपको क्रिएट करना है वहाँ पर अपना password, then re enter your password confirmation के लिए। और उसके बाद दोस्तों आपकी वहाँ पर आएगी ऑल्टरनेट आईडी, जो कि वो ऑटोमेटिक लेगा आपकी वो आईडी जो कि आपने ओ फाउंडर में रजिस्ट्रेशन कर रखा है। उसके बाद आप नीचे कर देंगे क्रिएट ओ मेल अकाउंट। देखा आपने फ्रेंड्स कितने इजीली थ्री टू फोर स्टेप्स में जो है आपका ये इकोसिस्टम में रजिस्ट्रेशन हो गया। Then वो आपको सीधा ही ले जाएगा, आपको इकोसिस्टम में आपको लॉगिन करा देगा। वहाँ पर आपको अपना दिख जाएगा, तो आप वहाँ पर प्रोफाइल को देखेंगे और प्रोफाइल में जा करके आप देख लेंगे कि आपका रजिस्ट्रेशन एज अ फाउंडर हुआ है, क्योंकि वहाँ पर आपको दिखेगा ओ फाउंडर का लोगो। अभी भी दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनका जो रजिस्ट्रेशन है वो कस्टमर एज अ कस्टमर हो गया है। दोस्तों उसमें भी परेशान होने की कोई बात नहीं है, आप सिंपली लॉगिन करेंगे onpassive डॉट कॉम को और वहाँ पर जब आप अपना लॉगिन कर लेंगे अपना ओ मेल का आईडी पासवर्ड डाल करके, तो जब लॉगिन हो जाएगा तो आपको राइट हैंड में ऊपर प्रोफाइल नजर आएगा। आप प्रोफाइल खोलेंगे, उसमें आपको देखना है स्क्रॉल करके नीचे लिखा होगा डिलीट अकाउंट, तो वहाँ पर आप उसको डिलीट कर देंगे, वो कंफर्मेशन मांगेगा, then confirm करके आपका अकाउंट वो डिलीट हो जाएगा जो क्रिएट आपने किया होगा एज अ कस्टमर। तो हमें करना है एज अ फाउंडर, तो हमने जो आपको प्रोसेस बताया आपको उस तरीके से करना है। जब आप onpassive इकोसिस्टम से अपना अकाउंट वो एज अ कस्टमर वाला डिलीट कर देंगे, then आपको दोबारा से आपको जो प्रोसेस बताया गया उसके अकॉर्डिंग आप करेंगे। Then उसके बाद बताया कि मिस्टर ऐश ने सेवेंटी बताया हमें कि seventy two seventy five percent जो है रजिस्ट्रेशन डन हो चुके हैं, जैसे मैंने आपको सुबह की वीडियो में भी बताया। और मे बी ये सबसे ज़्यादा गुरस्मिंदर सर ने कहा मे बी ये सबसे ज़्यादा इंडियंस हो हमारे, क्योंकि इंडियंस हमारे बहुत एक्टिव है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो बताया उन्होंने कि जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पे मेरी दो हज़ार I D हैं जिसमें थे हम अट्ठारह सौ पचास I D हमारी डन हो चुकी हैं, यानी कि वो ग्रीन शो हो रही हैं, यानी कि वो इकोसिस्टम में रजिस्ट्रेशन दिखा रहा है। तो अब आप दोस्तों समझने की बात यह है कि अब हमने, मैंने आपको सुबह के वीडियो में बताया था कि हमें एक दूसरे को हेल्प करना है और किस चीज़ के लिए हेल्प करना है ताकि वो जल्द से जल्द इकोसिस्टम में रजिस्ट्रेशन कर सके या माइग्रेट कर सके। सो, उस चीज़ के लिए सबसे अच्छा आइडिया है लोगों को हेल्प करने के लिए इस वक्त आपके डायरेक्ट में जितने भी लोग हैं आपका फोकस सिर्फ वहीं होना चाहिए। हर बंदा अगर सोचे कि मेरे डायरेक्ट के लोगों को, चाहे वो दो हों चाहे वो एक हो चाहे एक भी ना हो, तो आप अदर्स को हेल्प कीजिए। लेकिन आपके डायरेक्ट में जो भी लोग हैं दोस्तों, आप उनको अपनी लिस्ट में चेक करिए, जाके अपने यूज़र्स में चेक करिए और आपको वहाँ से पता चल जाएगा कि आपके कितने लोग जो हैं वो अभी तक ओ ONPASSIVE इकोसिस्टम में अपना माइग्रेशन कर चुके हैं। ये भी बताया गुरस्मिंदर सर ने कि मोबाइल पर जो है ओ मेल प्रॉपर काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों ये टेक्नोलॉजी है, धीरे धीरे वर्क कर रही है, इसी तरह से टेक्नोलॉजी बनती है। बहुत सारी मिस्टेक्स होती हैं, फिर उनको ठीक किया जाता है, फिर होती हैं, फिर ठीक किया जाता है। देखा जाता है जहाँ पर आकर के वो बिल्कुल परफेक्टली वर्क करती है वहाँ पर ला करके उसको रोका जाता है, क्योंकि धीरे धीरे जो है हमारी आ, मतलब जो वेबसाइट जो है उसको स्टेबल किया जा रहा है ताकि सारी चीज़ें स्मूथली वर्क करें। और जिसके लिए आपको पता है रात और दिन यानी कि चौबीसों घंटे काम कर रहे हैं मिस्टर ऐश मुफारा और उनकी टीम, टेक टीम जो भी है वो पूरा हार्डवर्क कर रही है ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना आए। सो डोंट वरी फ्रेंड्स, अगर आपको आगे भी कोई इशू आता है इन सब के बाद भी, तो आपको क्या करना है, आपको सपोर्ट में जा करके एक मेल डालना है, जो भी आपका इशू है आपको वो वहाँ पर लिख देना है, देन आपको वहाँ से रिस्पांस मिल जाएगा। सो, अभी के लिए दोस्तों इतना ही, और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सब तक ये इन्फॉर्मेशन प्रॉपर पहुँच जाए, और लगातार मेरे चैनल पर अपडेट्स के लिए बने रहिए। Thank you so much, bye bye, take care.